हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Legal Pedagogy. दोस्तों, स्टैटिक जीके की सीरीज को कंटिन्यू रखते हुए आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं इंपॉर्टेंट डेज और उनकी थीम्स को। इन डेज को लोगों को याद रखने में काफ़ी दिक्कत आती है, तो मैं कोशिश करूंगा कि आपसे वही डेज डिस्कस करूं जहां से सवाल पूछा जा सकता है, क्योंकि अपने प्रेमी प्रेमिकाओं की तो आप तारीखें याद रख लेते हैं, पर जिन तारीखों से आप उनसे शादी के मामले तक पहुंच सकते हैं एंट्रेंस क्वालिफाई करके, उनको आप भूल जाते हैं। तो कोशिश ये रहेगी कि आप याद कर ले जाएं चीज़ों को। तो पहला सवाल है कि Pateti is an important day of which religion. दोस्तों, पतिति एक बहुत इंपॉर्टेंट डे है पारसीज रिलीजन से जुड़ा हुआ। इसको डे ऑफ रिपेंटेंस भी बोलते हैं। उस दिन जो भी पारसी रिलीजन से जुड़े हुए लोग होते हैं वो अपने, अगर उनसे कुछ गलत अपराध हुआ होता है तो उसके लिए रिपेंट करते हैं, ठीक है। वैसे ही पारसीज का जो न्यू ईयर न्यू ईयर होता है उसको नवरोज बोलते हैं, ठीक है। ये भी बात आप याद रखिएगा। अगला सवाल है international tiger day is observed on. दोस्तों, इंटरनेशनल टाइगर डे हर साल मनाया जाता है 29 जुलाई को, ये बात भी आपको याद रखनी है। अगला सवाल है हेल्थ डे, स्वास्थ्य दिवस हम कब मनाते हैं? दोस्तों, स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है सेवेंथ अप्रैल को। इस साल की थीम थी हेल्थ फॉर ऑल। वहीं बात आती है कि विश्व जल दिवस, वर्ल्ड वाटर डे कब मनाया जाता है? दोस्तों, विश्व जल दिवस वर्ल्ड वाटर डे 22 मार्च को मनाया जाता है। थीम थी इस साल की accelerating the change to solve the water and sanitation crisis. फिर बात आती है कि वर्ल्ड कंप्यूटर लिटरेसी डे, विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों, वो मनाया जाता है सेकेंड ऑफ दिसंबर को। जैसे कि मुझे कंप्यूटर्स पढ़ना कुछ खास पसंद नहीं है, अगर आप सीयूईटी की तैयारी कर रहे हो तो अचानक से कंप्यूटर्स ऐड हुआ है सिलेबस में, तो आपने भी उसको थोड़ा कम प्रायोरिटी पे रखा हुआ होगा, ठीक है। तो वैसे ही कंप्यूटर लिटरेसी डे भी जो है वो साल के आखिरी महीने में आता है, ठीक है, सेकेंड दिसंबर को आता है। तो ऐसे आप ऊट पटांग सी ट्रिक्स बनाकर याद रख सकते हैं, या फिर अपने बाबू सोना के बर्थडे के हिसाब से भी याद रख सकते हो चीजों को रिलेट करके। अगला सवाल है नेशनल हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों, राष्ट्रीय हिंदी दिवस अगर आपसे पूछे तो राष्ट्रीय हिंदी दिवस, नेशनल हिंदी दिवस है फोर्टीन सितंबर। पर अगर आपसे पूछे world Hindi day, world Hindi day, विश्व हिंदी दिवस, तो वो है 10 जनवरी, ठीक है। और वर्ल्ड हिंदी डे जिसको 10 जनवरी को मनाते हैं उसकी थीम थी Hindi traditional knowledge to artificial intelligence.
अब बात करते हैं कि नेशनल साइंस डे कब मनाया जाता है। दोस्तों नेशनल साइंस डे मनाया जाता है 28 फरवरी को। क्यों? क्योंकि इसी दिन रामन इफेक्ट की खोज की थी, डिस्कवरी की थी सीवी रमन ने, जिनको फिजिक्स के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था इन द ईयर 1930। तो ऐसी रचना करना, ऐसी डिस्कवरी करना, ये खुद में एक यूनिक बात है। वैसे ही फरवरी भी एक यूनिक महीना होता है। एक तो आप लोगों का जो प्रेम वाला त्योहार होता आता है वो वैलेंटाइन डे नाम से, वो भी आप फरवरी में मनाते हैं, इसलिए यूनिक। दूसरा लीप ईयर भी इसी महीने से जुड़ा हुआ है। तो वैसे ही जैसे रामन इफेक्ट की खोज करना काफी ज्यादा यूनिक था, वैसे ये महीना भी यूनिक है। ऐसे रिलेट करके आप इसको याद रख लो कि Raman effect, national science day, CV Raman, सबसे यूनिक महीना फरवरी, 28 फरवरी को आता है। अगला सवाल है, इंटरनेशनल ओजोन डे कब मनाया जाता है? दोस्तों इंटरनेशनल ओजोन डे मनाया जाता है 16 सितंबर को। ओजोन लेयर जो कि अर्थ के बाहर एक लेयर होती है जो कि यूवी रेडिएशंस को हमारे अर्थ तक पहुंचने को रोकती है, उसे ओजोन कहते हैं। वहीं ओजोन से रिलेटेड एक प्रोटोकॉल का नाम आपको याद रखना है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। ये भी एक स्टैटिक जीके का सवाल बनता है कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल साइन किया गया था जिससे कि ओजोन डिप्लीशन को रोका जा सके। तो इंटरनेशनल ओजोन डे की थीम क्या थी? Global cooperation protecting life on earth. तो दोस्तों उसके अलावा बताना चाहूंगा कि अगर आप सीयूईटी की तैयारी कर रहे हैं तो स्टैटिक जीके का कोर्स जिसमें सत्यम सर पढ़ा रहे हैं वो स्टोर सेक्शन में आ गया है। आज से ही वो बैच शुरू हुआ है, तो आप वहां से जाके उस बैच को परचेज कर सकते हैं। उसकी फीस सात सौ रुपये है। स्टोर सेक्शन में ही हमारी मोबाइल एप्लीकेशन के आपको मॉक टेस्ट का भी बैच दिख जाएगा, पॉलिटी का भी दिख जाएगा जिसको मैंने पढ़ाया है, करंट अफेयर्स भी मैं ही पढ़ा रहा हूं, वो भी बैच है। और मैथ्स की एक सीरीज हम रन कर रहे हैं legal pedagogy चैनल पर ही, वहां पे निखिल सर पढ़ा रहे हैं। आप उनका पढ़ाने का तरीका देखिए, अगर आपको पसंद आए तो आप उनका भी बैच ले सकते हैं। अगला सवाल है, नेशनल टेक्नोलॉजी डे कब मनाया जाता है? दोस्तों नेशनल टेक्नोलॉजी डे मनाया जाता है 11 मई को, क्योंकि इसी दिन फर्स्ट टाइम इंडिया ने सक्सेसफुल न्यूक्लियर टेस्ट कंडक्ट किया था। कहां पर कंडक्ट किया था? पोखरान राजस्थान में। पोखरान राजस्थान में इंडिया ने सक्सेसफुल न्यूक्लियर टेस्ट पहली बार कंडक्ट किया था, तो उसी डे को सेलिब्रेट करने के लिए नेशनल टेक्नोलॉजी डे मनाया जाता है। अगला है नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे, जिसको सेलिब्रेट करते हैं हम 29 जून को।
वो किसकी बर्थ एनिवर्सरी है? दोस्तों वो बर्थ एनिवर्सरी है महालनोबिस की, ठीक है। तो पहले तो आपको ये याद रखना है कि नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे 29 जून को मनाया जाता है। उस दिन बर्थ एनिवर्सरी है महालनोबिस की। महालनोबिस कौन है? वो संस्थापक हैं एक तरीके से सेकेंड फाइव ईयर प्लान के। तो सेकेंड फाइव ईयर प्लान को कई बार महालनोबिस प्लान के तौर पे भी जाना जाता है, तो ये भी बात आप याद रखकर जाएं। अगला सवाल है, World Wetland Day is celebrated on. दोस्तों वर्ल्ड वेटलैंड डे सेलिब्रेट होता है 2 फरवरी को। वेटलैंड डे से क्या जुड़ा हुआ है? वेटलैंड से क्या जुड़ा हुआ है? रामसर कन्वेंशन जुड़ा हुआ है ना, रामसर कन्वेंशन। तो ये भी बात आपको याद रखनी है। अगला सवाल है, नेशनल वोटर्स डे कब सेलिब्रेट होता है? राष्ट्रीय मतदाता दिवस दोस्तों मनाया जाता है 25 जनवरी को, क्योंकि इसी दिन इलेक्शन कमीशन की एस्टैब्लिशमेंट हुई थी, इसी दिन इलेक्शन कमीशन बना था हमारे देश में। उसके साथ ही साथ इलेक्शन कमीशन एक मल्टी मेंबर बॉडी है, इसमें एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर रहता है और उनके साथ दो इलेक्शन कमिश्नर्स रहते हैं। तो ये भी बात आपको याद रखनी है। थीम क्या थी? थीम थी nothing like voting, I vote for sure. अगला सवाल है, which personality's birth anniversary is observed as Antyodaya Diwas. दोस्तों पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी जो कि लीडर थे भारतीय जनसंघ के, उनकी बर्थ एनिवर्सरी को अंत्योदय दिवस के तौर पे मनाया जाता है। अंत्योदय का मतलब होता है upliftment of the last person, ठीक है। तो किसकी बर्थ एनिवर्सरी है? पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की। अगला है कि ये किस डे की थीम है, इंटरनेशनल डे की थीम है, जिसको 25 नवंबर को हम लोग मनाते हैं। और थीम क्या है? Unite activism to end violence against women and girls. तो दोस्तों 25 नवंबर को मनाया जाता है international day for elimination of violence against women, जिसकी थीम थी unite activism to end violence against women and girls. अगला सवाल है, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे कब मनाया जाता है? दोस्तों नेशनल गर्ल चाइल्ड डे मनाया कब जाता है? ये मनाया जाता है 24 जनवरी को। तो ये बात भी आपको याद रखकर जानी है। तो दोस्तों ये थे 15 सवाल। लाइव आप लोग इसको अटेंड कर रहे थे तो मुझे बता के जाइएगा कि कितने सवाल आपने ठीक किए। कमेंट सेक्शन में बताइएगा कितने ठीक हुए, जिससे कि अगली वीडियोस का लेवल मैं उस हिसाब से बना पाऊं। और रिक्वेस्ट है, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं। वीडियो लाइक करके जाने में आपके कुछ अंगूठे घिस नहीं जाएंगे। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you so much.